इस जल को अपने आसपास के इस आधी जगह से गंगा का जल काउन के रूप में लेकर आते हैं और रास्ते में बंबं बोलते आते हैं इस जल को अपने आसपास के सिव मंदर में अर्पित किया जाता है और इस प्रकार साल भर के लिए सिव भगत अपनी आधात्मिक क्रिया को पून मानकर संतुस्टी का अनभव करते हैं पिछले 10-15 वर्सों में काउण का प्रिचलन इतना बढ़ गया है कि काउणियों की अधिकता को देख कर परिवहिन के मार्गों को भी बदलना पड़ता है काउणियों की संख्या हजारों से लाखों में पहुँच गई है काउणियों के विवहार की भी आपसी लड़ाई की घटना हर वर्स समचार पत्रों वा सोसल मीडिया के माध्यम से हम तक पहुँचती है ये किस प्रकार की भक्ती है जो हमारे अंदर मानवता इस्थापित नहीं कर पाती जो हमें हिंसक बनाती है वा जो हमारे व्यसनों को समाप्त नहीं कर पाती वहुचसे कावणियों को भी यात्रा के द्वरान व्यसन करते पाया गया है ताजुप की बात ये है कि कुछ नसेडी लोगों ने भी नसे का समर्थन भी भगवान सिप के वारे में ये वरांती फैला कर किया है कि वो भी भांग पीते हैं, वो धूम्र पान करते हैं धूम्र पान करते हुए कि सिप की फोटू भी आम समाज में प्रिचलित कर दी प्रियदर्श को इन बातों के साथ हम अपने सद्ग्रंथों के प्रकास में यह भी देखेंगे कि क्या यह सिव भक्ती का कोई प्रमाणित मारग है, क्या किसी सद्ग्रंथ में इस क्रिया का समर्थन है यहां हमें यह जानने की ज़ूरत है कि सद्ग्रंथ का अर्थ प्रभू दत्ग्यान से है जैसे वेद गीता आदी इसके अलावा पुरान आदी रिशियों का अपना अन्वाव है उनका वही ग्यान हमें मानने होना चाहिए जो प्रभू दत्ग्यान का समर्थन करते हैं वेद गीता जी आदी में प्रभु का आदेश है और उससे हटकर यदि हम लोग परम पराया किसी के कहने भर से अपनी आध्धत में क्रिया करते हैं, तो वह है प्रभु के आदेश का अपमान करने वाला ही है, और जब कावर लाने का निर्देश किसी सतगरंत में है ही नहीं, नकली भ्रिमित लोगों द्वारा अपनी अज्यानता के कारण वेशक समाज में इस क्रिया के महत्तम को पेश किया गया हो लेकिन वास्त्विक्ता इसके विलकुल उलट है गीता जी के अध्याए 16 इसलोग 23 में लिखा है कि सास्त्र ब्रिद क्रिया करने से कोई आध्यात्मिक लाव होने वाला नहीं है तो फिर कावल लाने से भक्ति लाव की उम्मीत कैसे की जा सकती है कावल लाने के दौरान होने वाली दुर घटनाओ से वा वर्सों पहले हुई नील घंट की दुकत घटना भी इस तरफ संकेत करती है कि यह एक निरर्थक आध्यात्मिक प्रियास है भक्ति की क्या विधी है जिससे हम आत्म कल्यान को प्राप्त कर सकते हैं इसका विवरण अपने सद्ग्रंथों में दिया हुआ है और हमें यह भी जानने की जरूरत है कि हम पड़े लिखे होकर भी अंद्विश्वासी वा रूरिवादी न वने आपके दिमाग में हजारों प्रिस्न उत्पन हो सकते हैं कि ये क्या तो बहुत पुरानी है तो क्या सभी अंजान थे क्या किसी को भी ज्यान नहीं था अपने सद्ग्रंथों का इस विसाय में हम कुछ कहें इससे पहले जरूरी है कि आप खुद रूबरू हों अपने मूल सद्ग्रंथों से वेदों से और गिता से जहां बक्ति की चर्चा होती है वहां बिनम्रता होती है विवेक होता है वहां पूर्वा ग्रह का कोई स्थान नहीं होता है इसलिए स्थ्विक भक्ति वा भग्वान का परचय करवाते हैं तो आए जानते हैं कि संत्राम पाल जे इस भक्ति क्रिया के वारे में क्या कहते हैं अर्सन्यासी संकर को भूले वंभ महा देध्यावें अत्रागते भी कमाल कर दिया आपना देखा होगा यह कावड ल्यानी है कावड ल्यान जाते है रिध्वारता क्वास करें सामन के महिने में हैं और वहां सिर्व थाल में वह दो किलो गंगा जल लेका चाले है गंगा का उनके पैरा भचैरde पड़ आँ यह को बसमाबैट कर जाथ पैदल ज्याज आते हैं और वो बगवान संकर के कुझारी पन कदरतें हैं भगवान संकर का जो नाम हम आपको देते हैं उसे लाव देता वगववान बैसे नहीं देता अगी और देखो परतेक इश्ट का अपना-पना एक गुपत मंतर हैं जिससे वो आकरसित होते हैं एक कोड वर्ड होता है जैसे कुटे ने कुट्ता कुट्ता करें जाकती नहीं देखा है अर उसको बूर्ण कराथे तो तो कुरंत देखता है ऐसे इसे ही प्रतेक पसुपे अलग-अलग code word होते हैं तो ऐसे ही इन बगवानों के भी code word है जो विशेशन मंतर है दिन से ये तुरंत आकर्शीत होते हैं वो ये धारत मंतर है जो हम आपको देते हैं तो वो क्या करते आते हैं वहां से लेक है सामन के महिने में इस सुक्सम वेद में लिख्या है कि सामन के महिने में तो सेर को भी निलाना चीछ सुड़े सुड़े तिसी टाइम में यानि जितना हो सके कम से कम सफर करें सामन के महिने में से पैदल चलो गंगा से परिद्वार से और अपने अपने घर तक आओ तो उसमें कितने जीवन के पैरां तलम रहें वह सारी उनके वैड़ अकाउंट में लगजी जाते हैं पाप में और पाया गंगाजल ले काम हूँ बता बगवान शिव जी कि अप उस गंगाजल का वुख बंब का नाम भी बुंड़ा और वो मानने इसन मंतर तक काल में हमारे को सारे यह उल्टे पार्ट पर डवा रहे हैं और एक दूसरे ने कहेंगे ओ बोड़े चालागे ने अर्वेब बेर में कहेंगे बोड़ी चालागे ने इन जो निवेरा तुम के संगया दे रहे हो निक कत्री माइनस जीरो के पहुंच गए अब इस माइनस जीरो से उपर उठाने के लिए इस दास को कितना संग्रस करना पड़ रहा है लेकिन ये सफल होगा ये यथार्थ ग्यान है और इसी से जीवका कल्यान हो सकता है ककड भांगत माद खूपीवें बकरे काट तलावें हैं सन्या सी संकर को भूले बंब महादे जावें हैं योभी बैदा है बैदे से लेदा योभी बैदा बैदा क्यों जाने हम सत्गुर में टेलों जाने ये दसनामी दया नहीं जाने गेरू कप्ड रंगावें हैं और पा सब्सक्राइब करें और यह पार्वर्म से प्रिचित नहीं सत्पुर्थ से और सिव को बगवान बतावें यह सब का सर्वेश्वर भाहिश्वर मर्कुंद्य कालेज्ज